आप देख रहे हैं KSN24, पल पल की खबर।
एसईसीएल में भ्रष्टाचार की शिकायतें तो मिलती ही रहती हैं, मगर आज हम आपको एसईसीएल में हो रहे भ्रष्टाचार की ताज़ा तस्वीरें दिखा रहे हैं। एसईसीएल दीपका खदान प्रतिदिन अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर हो रही है। जिस रफ्तार से कोयले की निकासी कर मुनाफा प्रबंधन कमा रही है, उतना ही भ्रष्टाचार यहां हो रहा है। टेंडर प्रक्रिया में होने वाले लिपापोती को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने ऑनलाइन टेंडर प्रक्रिया शुरू कर दी है, मगर कहा जाता है कि कानून बाद में बनते हैं, उसका तोड़ पहले ही निकल जाता है। जिस तरह से एसईसीएल में 50 से 70 परसेंट बिलों में ठेकेदार ठेका लेते हैं और उस काम को पूरा कर बिल भी पास करा लेते हैं। आप सहज अंदाज लगा सकते हैं कि जिस काम को एक लाख रुपए में करना है, उसे ठेकेदार मात्र तीस हजार में ही कर देते हैं। जिस तरह से ठेकेदार टेंडर लेकर काम करते हैं, उसे देखकर तो यह लगता है कि पुरानी प्रक्रिया में ज़रूर कोई ना कोई कमी थी। यह तो रही टेंडर की बात। अब हम आपको दीपका खदान के मुहाने पर बन रहे कल्वर्ट का नज़ारा दिखाते हैं। इस पक्के नाले का निर्माण इसलिए किया जा रहा ताकि बारिश के खदान के ऊपरी सतह में पानी खदान से प्रवेश न कर पाए और सुरक्षित तरीके से बारिश के दिनों में भी कोयले की निकासी की जा सके। लेकिन हम आपको बता दें, इसके निर्माण में इतना भ्रष्टाचार हुआ है कि यह कल्वर्ट बनते ही भरभरा कर नीचे गिर गया। जब हमने मौके पर संबंधित सिविल विभाग के अधिकारियों से संपर्क साधा तो उन्होंने इस मुद्दे पर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया। हाँ, वहां पर हमें ठेकेदार का मुंशी जरूर मिला। उसने बताया कि मिट्टी फिलिंग के दौरान ही कल्वर्ट गिर गया।
बताओ क्या घटना घटी, थोड़ा बताओ डिटेल।
घटना तो कोई घटी नहीं है, लेकिन मिट्टी उसमें डाल रहे थे ना, तो दीवार भी गीला था और मिट्टी भी गीला था, तो एक ही बार भर दिए, उसी वजह से।
तो कितने मीटर दीवार गिर गया आपका?
लगभग बीस मीटर।
इसमें लोहा नहीं लगा बोल रहे हैं, सही बात है क्या?
और बिना लोहा का है।
Bureau report KSN24.